देखिए 2.34 कह रहा है कि डिस्क्राइब, ये क्या लिखा है, स्पेलिंग क्या लिखी है, स्केमेटिकली होता है। स्केमेटिकली मतलब होता है सिस्टमेटिक, वो सिस्टमेटिक नहीं है, पहले मैं सिस्टमेटिक ही पढ़ रहा था, स्केमेटिक होता है, स्केमेटिक मतलब सिस्टमेटिक प्रोसेस हिसाब से। The equipotential surfaces corresponding to this, कुछ इलेक्ट्रिक फील्ड्स हैं, उन इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस बनाने हैं। और आप जानते हैं इक्विपोटेंशियल का मतलब जहां पोटेंशियल हर, हर जगह सेम रहे, और हमेशा जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के <clears throat> perpendicular होता है, ये आप जानते हैं, ठीक है। तो पहला पार्ट जो इसका बता रहे हैं, क्वेश्चन नंबर इसका जब पहला पार्ट जो बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि the constant electric field in the Z direction. <clears throat> अगर एक इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट हो जेड डायरेक्शन में, मैं जेड डायरेक्शन मान लेता हूँ, ये तो कहीं भी आप मान सकते हो ना, एक्स वाई जेड की जो प्लेस है वो आप चेंज कर सकते हो, किसी को एक्स, किसी को वाई, किसी को जेड मान। आप उधर एक्स मान लो और गलत डायग्राम बना लो, बोले नहीं वो तो जेड माना था हमने, <clears throat> सही कर लीजिए सर, वो जेड होना चाहिए। लेकिन जेड होना चाहिए तो फिर उसके पहले एक्स वाई जेड होता है ना, क्रम भी सही होना चाहिए। तो ये हमने जेड एक्सिस माना है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। और कैसा इलेक्ट्रिक फील्ड है ये, कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो इसकी वजह से इक्विपोटेंशियल सरफेस बनाई है, तो कैसे बनाओगे आप, कोई बना दो surface perpendicular to electric field, ये हो गए, ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है। अब जो कि सरफेस बनाए गए हैं ऐसे, ये सरफेस, लेकिन ये रखे ऐसे गए हैं इसलिए आपको दिखाई ये चीज़ पड़ रही है। आप चाहो तो इसको सरफेस को ऐसे भी बना सकते हो, ठीक है। ये इक्विपोटेंशियल सरफेस, जो मेरा डायग्राम राइटिंग जानते हो माशाअल्लाह है, इसलिए ये माशाअल्लाह बन रहा है। तो यानी कि अगर ये जेड एक्सिस है, यानी ये कौन सी एक्सिस है, ये ये जेड एक्सिस आपने यहाँ माना है, ठीक है। अब मान लिया किसी ने ऐसे जेड एक्सिस मान लिया, ये एक्स वाई जेड ऐसे बना रहा है, एक्स वाई जेड ऐसे बना रहा है, कुछ ज़्यादा एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपका जेड एक्सिस के अलंग हो गया, सरफेस ऐसे बनाना पड़ेगा आपको, ये आपके सरफेस है, ये इक्वल डिस्टेंस ऐसे बनाते चले जाओ, ये आप पर डिपेंड करता है कि आप जेड एक्सिस किधर की ओर मानते हैं, ठीक है। तो ये पहला पार्ट हो गया, ठीक है। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। देखो सेकंड कह रहे हैं कि field that uniformly increases in magnitude but remains in a constant direction, मतलब है वो कांस्टेंट जेड डायरेक्शन में, लेकिन वो इंक्रीज हो रहा है। अब इन, ये डिस्टेंस के हिसाब से इंक्रीज हो रहा है तो आप कैसे बना दें, ऐसे पतला बना के इसे मोटा बना दें इलेक्ट्रिक फील्ड, वो तो अब दिमाग में रखेंगे हम कि भाई यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जेड डायरेक्शन में है, लेकिन वो क्या हो रहा है कि दूरी के साथ साथ उसकी वैल्यू इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। तो इसका मतलब पोटेंशियल भी बढ़ता जा रहा होगा। तो आप करोगे क्या, पोटेंशियल तो हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर ही होता है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पर पोटेंशियल ये सरफेस दिखा दो, जैसे जैसे दूर जाओगे वैसे वैसे इन सरफेस का क्या कर दो, इनको नज़दीक कर दो बस, मतलब वो थोड़ा सा क्लोजर आते जाएंगे, स्ट्रांग होते जाएंगे, ठीक है।
भाई इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा तो फोर्स ज़्यादा लगेगा, फोर्स ज़्यादा लगेगा तो वर्क ज़्यादा करना पड़ेगा, वर्क ज़्यादा है तो पोटेंशियल ज़्यादा है, तो पोटेंशियल ज़्यादा है तो कैसे बनाओगे, इसको स्ट्रांग दिखाने के लिए नज़दीक बना देंगे। तो ये अगले पार्ट का आंसर है। A single positive charge on the origin, अगर आप सिंगल पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर ओरिजिन पे रखोगे, यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज आपने रख दिया मान लिया, तो ये अपने चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करेगा यूनिफॉर्मली हर तरफ। तो स्फेरिकली आप क्या करोगे, इसको सेंटर मानते हुए ये स्फेरिकल, भाई इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड तो इसे दूर की ओर होगा ना, और हर जगह जो पोटेंशियल होगा, जो इक्वी पोटेंशियल सरफेस होगा, वो इसके परपेंडिकुलर होगा, ठीक है। तो ये स्फेरिकल कॉन्सेंट्रिक स्फीयर बनाते चले जाओगे और ये आपका संकेंद्रीय गोला, एक हिंदी वर्ड बोला नहीं, अब कुछ तो बोलना ही पड़ेगा, ठीक है। इसका डी पार्ट क्या कह रहा है, क्या uniform grid consisting of long equally spaced parallel charged wire in a plane. Uniform grid का मतलब होता है बहुत सारे वायर का एक बंच, जैसे तार होता है ना, आप कोई छोटा जो कॉपर का वायर होता है पतला देखो, उसमें बहुत सारे तार होते हैं पतले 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 पतले, तो एक एक वायर का ग्रिड है वो, ठीक है। तो अगर एक यूनिफॉर्म ग्रिड है consisting a long equally space parallel charged wire in a plane, देखो ये है प्लेन, ये एक हमने ऐसे कैसे प्लेन रख दें, ये लो ऐसे प्लेन रखे दे रहे हैं, ये है प्लेन, ठीक चलेगा, और ये वायर ऐसे निकल के आ रहे हैं इस प्लेन से, ठीक है। तो वायर कहाँ पर लेटे हुए हैं, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, यानी एक्स वाई प्लेन पे लेटे हुए हैं, ठीक है। तो जरा देखिए है क्या लफड़ा, ये हमने जो ऐसे किताब रखी है ना, ये आपकी एक्स एक्सिस है, क्या है, एक्स एक्सिस है, ठीक है। यहाँ से वायर निकल रहा है, कितने वायर निकल रहा है, कितने वायर निकल रहा नहीं, कितने वायर निकल रहे हैं, बहुत सारे, ठीक है। ये वायर एक यहाँ पर है, इक्वली यहाँ पर ये वायर है, यहाँ पर वायर है, यहाँ पर वायर है, यहाँ पर वायर है, और उसमें करंट फ्लो हो रही है। भाई क्या कहा है, a uniform grid equally charge wire है। अब चार्ज वायर मतलब चार्ज मूव कर रहा है, मान लिया चार्ज उसमें है, चार्ज मूव करा नहीं मूव करा बाहर में जाए, चार्ज है उसमें, ठीक है। अब देखो इसमें मान लिया चार्ज कितना है, प्लस क्यू वन, इसमें कितना है प्लस क्यू टू, इसमें कितना है प्लस क्यू थ्री, इसमें कितना है प्लस क्यू फोर। इक्वली लिखा है क्या, इक्वली स्पेस्ड चार्ज लिखा, चार्ज इक्वल तो दिया नहीं, हम मान लेते हैं प्लस है। <clears throat> यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड निकला, कैसे निकलेगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये वायर है, इलेक्ट्रिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर इधर निकलेगा, इधर भी निकलेगा। तो जैसे इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे निकलेगा, चारों तरफ ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड होगा नहीं होगा, नहीं होगा, और ये भी करेगा, और ये जब इलेक्ट्रिक फील्ड करेगा तो ये बगल वाला इलेक्ट्रिक फील्ड जब आएगा कहेगा यहाँ कहाँ घुसे चले आ रहे हो, वो कहेगा यहाँ कहाँ घुसे चले आ रहे हो, तो ये क्या हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ये यहाँ से कर्व हो जाएगा ना, नहीं हो जाएगा, ऐसे यहाँ से भी कर्व हो जाएगा।
ऐसे यहाँ से भी कर्व हो जाएगा, ऐसे यहाँ से भी कर्व हो जाएगा, ऐसे यहाँ से भी कर्व हो जाएगा, ऐसे सब कर्व होते चल-, चले जाएंगे, नहीं होते चले जाएंगे, बहुत सारे चार्ज हैं। ऐसे यहाँ से भी कर्व होता चला जाएगा, ऐसे यहाँ से भी कर्व होता चला जाएगा, ऐसे यहाँ से भी कर्व होता चला जाएगा। अब अच्छी रेटिंग आप बना लीजिएगा तो ये ऐसे होंगे। अब ये नहीं कहना यहाँ चार है वहाँ तीन का है, वो केवल समझाने के लिए बनाया गया, ठीक है। अब चूंकि हर जगह इस इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर आपको बनाना है ना, तो परपेंडिकुलर अब कहीं पर ऐसे वायर जा रहा है, कहीं पर ऐसे जा रहा है, कहीं ये आएगा परपेंडिकुलर, कहीं ये आएगा, तो यहाँ इस प्रकार से आपको एक शेप मिलेगी, नहीं समझे, कर्व टाइप का मिलेगा। पता नहीं क-, कौन इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ पर हो, जैसा उसका शेप होगा उसके परपेंडिकुलर आप यहाँ बनाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आगे बढ़ता जाएगा, तो ऐसे ही आपको इलेक्ट्रिक ये आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। हाँ, बहुत दूर जब आप जाएंगे, अभी ये इसके रिपल कर रहा है ना, जब बहुत दूर ये निकल जाएगा तो पूछेगा भैया वो बगल वाला जो चार्ज वाला वो फील्ड है, गला नहीं गला, सब चलाओ दाब लो, अब कोई दिक्कत नहीं है। अभी तक तो लड़ाई हो रही थी ना, आपस में रिपल्सन हो रहा था, तो बहुत दूर जाने पर ये सब पैरेलल टू जेड एक्सिस हो जाएंगे, ठीक है। तब इलेक्ट्रिक फील्ड आपका एक रेक्टेंगल ऐसे बन जाएगा। समझ में आई बात नहीं आई? तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। अब इसको यही रहने दीजिए, थ्री सेवन वाला क्वेश्चन फिर किसी और दिन डिस्कस करेंगे, फिर आगे कल डिस्कस करेंगे। ओके, ठीक।